नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल रेडी STUDY GO में। मेरा नाम है खुशवंत, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ पॉलिटी। पॉलिटी में आप आज पढ़ेंगे दल बदल विरोध कानून, anti anti defection law. Anti defection law क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपने जस्ट सुना होगा अभी कि महाराष्ट्र के मामले की सुनवाई संवैधानिक पीठ कर रही है सुप्रीम कोर्ट में, तो ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों है? जैसा आप लोग न्यूज़ देखते हैं तो आपको पता है कि आप पार्टी के नेताओं ने अभी-अभी बीजेपी पर आरोप लगाया है कि उन्होंने उनको उनके जो एम एल एज हैं उनको पैसों का ऑफर आ रहा है, ठीक है, ताकि वो डिफेक्ट होके बीजेपी में आ जाए। तो भाई इतना आसान है क्या डिफेक्ट होना? कुछ तो नियम है। और दूसरा क्या है कि अभी आपको पता है तो एकनाथ शिंदे ने शिवसेना में से स्प्लिट करके एक नई पार्टी या फिर एक नया दल बना दिया है और शिवसेना के खिलाफ जो बीजेपी थी उसी के साथ मिलकर सरकार बनाई है। तो क्या है Anti Defection Law? लोग कैसे चेंज हो पा रहे हैं? Anti Defection Law होने के बावजूद क्यों लोग पार्टी चेंज कर पा रहे हैं, क्यों सरकारें गिर रही है, ये सब हम पढ़ेंगे इसी वीडियो में, ताकि आप जो आपके साथ चीज़ें क्लियर हो। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है exam exam point of view से, क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। तो देखिए, सबसे पहले हम शुरू करते हैं एक क्वेश्चन के साथ। एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसका आंसर हम लास्ट में बताएंगे। इसी क्वेश्चन का आंसर आप इसको इस वीडियो में मिलेगा, तो आप सभी को इसका आंसर निकाल के कमेंट सेक्शन में लिखना है और फिर लास्ट में चेक करना है कि आपने सही आंसर दिया क्या था कि नहीं दिया था। इससे आपको पता चलेगा कि आप कितने अटेंटिव हो रहे हो, मतलब कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, इस वीडियो में से तो हम पढ़ेंगे। तो क्वेश्चन है, disqualification on the ground of defection for the member of parliament will not apply. दल बदल के आधार पर संसद सदस्य के लिए अयोग्य कानून लागू, अयोग्यता का लागू नहीं होगी। कौन सा है? कब डिफेक्शन होगा तब लागू नहीं होगी। सबसे पहला, if he goes out of his party as a result of merger of the party with another party, if he he has voluntary give up his membership of the political political party, if he absent from voting in the house contrary to the direction of the political party, if a nominated member of a house joins a political party after six months. Hindi medium वाले रोक के पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा, उसके बाद इसका आंसर देना है आपको कमेंट बॉक्स में। ठीक है, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। What is anti defection law? दल बदल कानून क्या है? सबसे पहले कब आया था? क्या ये संविधान के साथ आया था? नहीं। Fifty second amendment nineteen eighty nineteen eighty five में इस कानून को लाया गया राजीव गांधी द्वारा। क्यों लाया गया? नहीं मतलब एटी फाइव में कौन सरकार थी तब लाया गया। ठीक है, इसका पर्पज़ क्या था? इसका पर्पज़ ये था कि लोग डिफेक्ट होके पार्टी ना बदले किसी लोभ में आकर।
ठीक है ना। पहले क्या होता था कि कुछ जैसे भी थोड़ा सा पद का लोभ हो या फिर पैसों का मोल हो, लोभ हो या फिर किसी फ़ायदे का लोभ हो, इस फ़ायदे इस लोभ में आकर जो जो नेता होते थे वो चुने तो किसी और पार्टी के सिंबल पर जाते थे और वहाँ जाके अपनी पार्टी बदल देते थे या फिर सब कोई सत्ता में रहने की कोशिश करता था। तो ऐसा ना हो, इसलिए Anti Defection Law दल बदल कानून लाया गया था। कब लाया? फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1985। ठीक है, उसमें क्या किया गया? उसमें चार आर्टिकल्स में संशोधन किया गया, एक नया शेड्यूल जोड़ा गया, उसका टेंथ शेड्यूल जोड़ा गया और उसको ऑफन क्या कहा जाता है? Anti Defection Law. उसके बाद इसी लॉ में एक बार नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के तहत 2003 में चेंजेस किए गए थे। उसमें क्या किया गया था कि जो स्प्लिट का केस था वो हटा दिया गया था, disqualification on the ground of defection not to apply on case of split, ये वाला प्रोविजन था, ये हटा दिया गया था। पार्टियाँ टूटने लगी थी, जैसे आर जे डी, जब मतलब बहुत सी पार्टियाँ बन गई थी, कांग्रेस से एन निकल के एन सी बी बन गई थी, तो इन सबको रोकने के लिए 2003 में एक और कानून लाया गया, मतलब इसमें अमेंडमेंट किया गया। ये हिंदी मीडियम वाला हिंदी मीडियम वाला देख लीजिएगा। अब प्रोविज़न क्या क्या है इस एक्ट में, ठीक है। सबसे पहले डिस्क्वालिफिकेशन कैसे कैसे हो सकता है, ठीक है। तो आपको पता है तो तीन टाइप के मेंबर्स होते हैं, member of particle political party, कोई पॉलिटिकल पार्टी से चुने जाते हैं, कोई इंडिपेंडेंट खड़े होते हैं, और क्या होते हैं बारह मेंबर जो नॉमिनेटेड भी होते हैं राज्यसभा में, और दो मेंबर एंग्लो इंडियन जो लोकसभा में नॉमिनेटेड होते हैं। तो ये तीन टाइप के मेंबर्स होते हैं। इनका डिस्क्वालिफिकेशन कैसे होगा? तो ये अयोग्य कब ठहराया जा सकते हैं? ये अयोग्य कब ठहराएंगे? जब कोई भी मेंबर अगर अपने पॉलिटिकल पार्टी की प्राइमरी मेंबरशिप से त्यागपत्र दे दे, अगर वो वॉलेंटरी अपनी पार्टी छोड़ता है तो खुद छोड़े, पार्टी निकाले वो बात अलग होती है, खुद अगर पार्टी को छोड़े तो उसकी मेंबरशिप ऑफ पार्लियामेंट जा सकती है। दूसरा, अगर वो व्हीप के द्वारा कोई भी आ, मतलब व्हीप के इंस्ट्रक्शन के अलावा वो अपना वोटिंग दे दे, वोट दे अपना, मतलब व्हीप ने वोट दिए, व्हीप जारी होता है, हम पढ़ेंगे आगे व्हीप क्या होता है। पार्टी का एक नेता टाइप होता है, एक लेटर जारी करता है जो जिसको पार्टी की गाइडलाइन फॉलो करनी पड़ती है, उसकी गाइडलाइन पूरी पार्टी के मेंबर्स को फॉलो करनी पड़ती है। अगर उससे हटकर उस उससे हटकर कोई भी वोटिंग करे तो, और अगर पार्टी इसी बात को कंडेम करे पंद्रह दिन के अंदर तो उसकी मेंबरशिप जा सकती है। अगर पंद्रह पंद्रह दिन के अंदर कोई पार्टी डिसीजन नहीं लेती है तो नहीं जाएगी, ऐसा होता है, ठीक है। फिर इंडिपेंडेंट मेंबर्स, आपको किसी जनता ने इंडिपेंडेंटली भेजा है तो आप वहाँ जाके किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकते। आपको पार्टी ज्वाइन करनी है तो इलेक्शन से पहले करो, उसके बाद कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो अगर कोई पार्टी ज्वाइन करता है independent house of member of house, तो भी उसकी सदस्यता चली जाएगी, वापस से चुनाव लड़के आना पड़ेगा।
तीसरा नॉमिनेटेड मेंबर्स, अगर नॉमिनेटेड मेंबर अपनी मतलब चुनने के छः महीने बाद कोई पार्टी ज्वाइन कर ले, छः महीने से पहले वो कोई भी पार्टी ज्वाइन कर सकता है, अगर उसके बाद अगर कोई पार्टी ज्वाइन करता है तो उसकी भी सदस्य सदस्यता जा सकती है, जाती है, मतलब Anti Defection Law में आएगा वो, ठीक है। तो तीन तरह के मेंबर्स थे यहाँ पे, तीनों को अपन ने देख लिया। पहला था मेंबर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज, दूसरा था इंडिपेंडेंट मेंबर्स, नॉमिनेटेड मेंबर्स तीसरा। पहले क्या था पॉलिटिकल पार्टी वाले मेंबर्स में कि अगर वो मेंबरशिप त्याग दे, छोड़ दे तो उनकी जा सकती है, अगर वो व्हिप का पालन न करे तो भी उनकी जा सकती है। इंडिपेंडेंट मेंबर्स में क्या था कि वो कोई पार्टी ज्वाइन कर ले तो उनकी सदस्यता जा सकती है। नॉमिनेटेड मेंबर में क्या था कि वो छः महीने के बाद चुने हुए चुने जाने के छः महीने बाद अगर कोई पार्टी ज्वाइन करते हैं तो भी उनकी सदस्यता जा सकती है। हिंदी मीडियम वाले देखिएगा, आराम से पढ़ लीजिएगा। अब एक्सेप्शन क्या क्या डाल, डाल रखे हैं इसमें, दो एक्सेप्शन है। देखो इससे क्या होता है कि Anti Defection Law तो लेके आ गए, लेकिन इससे अपनी व्यक्तता की आज़ादी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है वो वायलेंट होती है, वायलेंस होती है। क्यों कि वायलेंट होती है? क्योंकि आपको आज़ादी, आपको चुना है जनता ने, आपकी जनता की आवाज़ बन के वहाँ पे बोलना है, ना कि खुद कोई पार्टी की आवाज़ बन के बोल के बोलना है। तो इसके लिए कुछ एक्सेप्शन दिए हैं कि कहीं वास्तव में कुछ गलत हो रहा हो और बहुत से लोग पार्टी छोड़ना चाहते हैं या फिर पार्टी चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे दो एक्सेप्शन हैं। पहला एक्सेप्शन क्या है कि जब कोई पार्टी के टू टू थर्ड मेंबर मेजोरिटी वाले मेंबर्स एक पार्टी से निकल के दूसरी पार्टी में मर्ज हो जाए तो उस दौरान अगर जो मेंबर्स मर्ज हो रहे हैं उनकी सदस्यता नहीं जा सकती, वो Anti Defection Law में नहीं आएंगे। ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टू थर्ड मेंबर होना चाहिए जो कि एक पार्टी से बदल के दूसरी पार्टी में आ जाते हैं, तो उनकी सदस्यता नहीं जाएगी। अब वो पार्टी, अब देखिए, अब इसमें विवाद होता है। जैसे राजस्थान में आपने देखा है कि पांच सदस्य थे बीएसपी के, वो पूरे के पूरे मर्ज हो गए कांग्रेस में, लेकिन बीएसपी की जो सेंट्रल लीडरशिप उन्होंने केस कर दिया एससी में कि भाई ये पार्टी के टू थर्ड सदस्य नहीं है। पार्टी किसे कहेंगे, ये इसकी डेफिनेशन अभी सुप्रीम कोर्ट तय करेगा, ठीक है। अब जैसे महाराष्ट्र में ऐसे हुआ, टू थर्ड मेंबर जो थे वो स्प्लिट हो गए और वो पार्टी में ऑनरशिप बताने लगे कि हम पार्टी, हमारी पार्टी शिवसेना असली है। तो अभी उद्धव ठाकरे वर्सेज एकनाथ शिंदे हो गया। अब दोनों के बीच में दोनों ने अपील की है सुप्रीम कोर्ट में इसकी बताओ भाई शिवसेना किसकी होगी। तो पार्टी की डेफिनेशन घोषित बताई हो, अगर डिक्लेयर होगी या तय होगी, डिसाइड होगी, उसके बाद ही बता पाएंगे कि पार्टी किसकी है। तो इसी के लिए अगर सिंगल बेंच हो सकती थी, डबल बेंच हो सकती थी, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्यों बनाई गई? इसीलिए बनाई गई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कि कॉन्स्टिट्यूशनल कुछ डेफिनेशंस देनी है उनको, ठीक है। संविधान में कुछ उसकी उसको डिफाइन करना है, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाई गई है।
ठीक है। अब दूसरा, अब कोई chairman of the house means speaker हो सकता है या फिर चेयरमैन ऑफ द राज्यसभा, ठीक है, अगर वो वॉलेंट्री मेंबरशिप गिव अप करता है पार्टी की, अगर पार्टी की मेंबरशिप छोड़ता है तो, और कोई पार्टी को ज्वाइन करता है दूसरों को, या फिर इंडिपेंडेंट कोई पार्टी ज्वाइन कर लेता है, तो उसकी मेंबरशिप, इसकी मेंबरशिप नहीं जाएगी। क्यों? इसको, क्यों इसकी डिग्निटी बनाने के लिए इसको एक्सेप्शन में डाल रखा है, क्योंकि ताकि इम्पार्शियलिटी रहे, ठीक है। उसके होल्ड ऑफिस करने के बाद वो कुछ भी कर सकता है, वो उसकी मेंबरशिप नहीं जाएगी। अब देखिए, the, the, the tenth schedule pretend to be exempted from the disqualification in case of split of one third of legislature party has been deleted by the ninety first amendment act of the 2003। पहले क्या था कि ये one third, one third member of the party के लोग मिलकर स्प्लिट होकर एक नई पार्टी बना सकते थे। तो इसे स्प्लिट, स्प्लिट बहुत ज़्यादा होने लग गए, तो उन्होंने क्या करा कि ninety first amendment act of 2003 में इसको प्रोविज़न को डिलीट कर दिया, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, नाइन्टी थ्री में क्या डिलीट किया गया, तो split by one third member of the party वाला, लेजिस्लेचर पार्टी वाला डिलीट किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब हाँ भाई, अब डिसाइडिंग अथॉरिटी कौन है कि कौन डिफिकेशन में आएगा कौन नहीं आएगा, क्या कार्रवाई होनी चाहिए, उसको डिस्क्वालीफाई करना है नहीं करना है, कौन करेगा, तो कौन करेगा, डिसाइडिंग अथॉरिटी कौन है, प्रे-, प्रे-, जो presiding officer of the house, जो उसको चेयरमैन है जो हाउस का, या फिर जो लीडर है हाउस का, लीडर नहीं चेयरमैन जो प्रेजाइड कर रहा है हाउस को, वो डिसाइड करेगा कि निर्णय लेने की शक्ति उसके पीठासीन अधिकारी के पास है। प्रेसाइडिंग ऑफिसर क्या होता है, पीठासीन अधिकारी, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा। पहले स्टार्टिंग में जब ये लाया गया था तब क्या हुआ था कि प्रेसाइडिंग ऑफिसर का जो फाइल था, आ, क्या बोलते हैं उसको, डिसीजन था, वो फाइनल हुआ करता था और उसको कोर्ट, कोर्ट में क्वेश्चन नहीं किया जा सकता था। लेकिन कि हो तो होलोहान केस 1993 में सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया कि ये प्रोविज़न अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि ये इसकी ऑटोनॉमी हो जाएगी कि भाई मर्जी अब जिसकी अपनी पार्टी के लोगों को जो पार्टी छोड़ के जा रहा है वो उसको वो हाथों हाथ वो कर देगा डिस्क्वालीफाई, दूसरी पार्टी के लोगों को जो अपनी पार्टी में आ रहा है उसको डिस्क्वालीफाई नहीं करेगा, तो ऐसा नहीं हो सकता, ये प्रोविज़न ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि चेकसम होना बहुत ज़रूरी है। तो इन्होंने क्या किया कि इसमें जुडिशल रिव्यू किया जा सकता है कौन ऑन ग्राउंड पे मालाफाइड और मालाफाइड और परवर्सिटी, मतलब दुर्भावना और विकृति के अंदर, विकृति के अंतर्गत इसको जुडिशली रिव्यू किया जा सकता है, मतलब आप कोर्ट में अपील कर सकते हो, ठीक है। ये हिंदी मीडियम वाले देख लीजिएगा, ढंग से पढ़िएगा कि हो तो होलोहन केस है, ये थोड़ा सा अजीब से नाम होता है, याद नहीं हो पाते ना प्रोनाउंस हो पाते हैं एक्चुअली।
अब क्या है, रूल मेकिंग पावर किसके पास है? Rule making power again presiding officer के पास है, पीठासीन अधिकारी के पास है, ठीक है, कि वो नियम बना सकता है कैसे ये चलेगा टेंथ शेड्यूल के अंतर्गत, ठीक है। लेकिन उसको क्या करना पड़ेगा, तीस दिन के लिए उसी प्रोविज़न को या रूल्स को अपने हाउस के सामने रखना पड़ेगा और हाउस उसको मॉडिफाई कर सकता है और डिसअप्रूव भी कर सकता है, ठीक है। दूसरा क्या है रूल मेकिंग में कि जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर है या फिर पीठासीन अधिकारी है जो भी, वो तभी कार्रवाई कर सकता है जब कोई कंप्लेन करे। मतलब क्या बोलते हैं उसको, ऑटोमेटिक खुद ही डायरेक्टली वो किसी पे कार्रवाई नहीं कर सकता, कंप्लेन आनी चाहिए तभी वो कार्रवाई करेगा, ठीक है। सुओ मोटो एक्शन नहीं ले सकते, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और जब फाइनल डिसीजन से पहले जिसके खिलाफ कंप्लेन हो रही है उसको भी एक एक्सप्लेनेशन का चांस दिया जाना ज़रूरी है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए आपको पता हो तो महाराष्ट्र में स्पीकर ने जितने भी मेंबर्स गुवाहाटी गए थे उनको एक्सप्लेनेशन के लिए लेटर लिखा था, एक्सप्लेन कीजिए क्यों हम आपको डिस्क्वालीफाई नहीं करें, ठीक है। तो वो फाइनल चांस होता है, एक्सप्लेनेशन होता है, ज़रूरी है, ये नियम है, ध्यान रखिएगा। आपको समझ में आ रहा होगा क्या क्या हुआ था वहाँ पे, कि क्यों इतने लोग गए, क्यों इतने दिन वेट किया, कि अब पहले ही सरकार बना सकते थे, उनके पास मेजोरिटी आ गई थी, लेकिन उन्होंने third two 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 third होने का वेट किया था। ये नियम है। He may also refer matter of committee, हाँ, और इसमें उसको अगर वो चाहे तो मैटर को कमेटी ऑफ प्रिविलेजेस के पास भी रेफर कर सकता है, ठीक है। और जब डिफेक्शन होगा तो मतलब इमीडिएट इफेक्ट नहीं होगा, उसके प्रिविलेज के बाद मत कमेटी जो रिपोर्ट देगी उसके अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। कौन सी कमेटी के पास भेज सकता है? कमेटी ऑफ प्रिविलेजेस, ठीक है। अधिनियम के प्रावधान हिंदी वाले देख लीजिएगा, ठीक है। अब उन्होंने 85 में ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट तो किया, लेकिन कुछ चीज़ें रह गई थी, उसको उन्होंने क्या करा, सुधारा 2003 में नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत, ठीक है। उसमें क्या किया था कि उन्होंने फिक्स कर लिया कि council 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 of minister ministry है इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर पंद्रह परसेंट ऑफ टोटल स्ट्रेंथ के ज़्यादा नहीं हो सकती, टोटल स्ट्रेंथ ऑफ लोकसभा। ध्यान रखिए ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ राज्यसभा लिखा गया, पार्लियामेंट लिखा गया तो गलत हो जाएगा। फिफ्टीन परसेंट ऑफ लोकसभा होना चाहिए, ठीक है। उससे मतलब council of minister plus prime minister fifteen percent of council of strength of Lok Sabha से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर सौ सदस्य हैं तो पंद्रह से ज़्यादा नहीं हो सकते, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब जब अगर कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो डिसक्वालीफाई हो जाता है मेंबरशिप से, तो वो कोई भी किसी भी मिनिस्ट्री के पोस्ट पर रहने से भी डिसक्वालीफाई हो गया है, मतलब वो कोई, कोई मिनिस्टर, कोई मिनिस्टर नहीं बन सकता, मतलब वहाँ पे अपॉइंटमेंट नहीं हो सकता, ठीक है। मतलब वही बात है, पार्लियामेंट का मेंबर नहीं रहा तो मिनिस्ट्री का मेंबर भी नहीं रहा, मतलब अब ऐसा नहीं कि राज्यसभा से लाके उसको मिनिस्टर बना दिया, ऐसा नहीं है, ठीक है। अब ती-, दूसरा नियम है, जैसा का जैसा पंद्रह परसेंट वो रूल बनाया है सेंट्रल गवर्नमेंट में, वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट में पंद्रह परसेंट का नियम है, लेकिन वहाँ पे एक अलग नियम है कि बारह से कम नहीं हो सकती, चाहे chief minister plus council of minister की स्ट्रेंथ बारह से कम नहीं हो सकती या फिर पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकती। जो भी इनमें से कम वाला मार्क होगा नंबर वो काउंट होगा। समझ में आया? तो देखिएगा। और चौथा ऐड किया है कि वही बात है कि दोनों ही स्टेट्स, कोई भी मतलब पहले पॉलिटिकल पार्टी का हो, दो, कोई भी हाउस का हो, अगर वो डिस्क्वालीफाई हुआ है तो वो कोई भी मिनिस्ट्री, मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट नहीं ले सकता, ठीक है। फिर हम पढ़ते हैं पांचवा नियम है। पांचवा नियम है कि जो आ, मतलब आप जैसे ये वाला मैंने आपको बता दिया है कि वन थर्ड वाला जो स्प्लिट, वन थर्ड स्प्लिट होकर एक नई पार्टी बनाने का वो नियम यहाँ से इस टाइम डिलीट कर दिया गया था कि ये वाला disqualification in the case of split by one third member of the legislative party has been deleted, जो एग्जाम्पन दे रखी थी इनको वो हटा दी गई थी। चौथा क्या है, मतलब पाँचवा हुआ, अगर कोई भी मेंबर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी से डिस्क्वालीफाई, मतलब कोई भी मेंबरशिप चली जाती है and under anti defection law, defection law, तो वो कोई भी गवर्नमेंट की पोस्ट पर मतलब पॉलिटिकल पोस्ट पर अपॉइंट नहीं हो सकता। अब उसका पॉलिटिकल रेम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट का मतलब क्या है, हिंदी में रेम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट को बोलते हैं लाभदायक राजनीतिक पद। कोई भी लाभदायक राजनीतिक पद पर वो पोस्ट अपॉइंट नहीं हो सकता। अब लाभदायक पार्टी राजनीतिक दल पोस्ट का मतलब क्या है, रिम्यूनरेटिव पॉलिटिकल मीन्स का मतलब क्या है, कोई भी ऑफिस जो अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट के हो, स्टेट गवर्नमेंट के हो, जहाँ सैलरी या लाभ उस ऑफिस में दिया जा रहा है by public, by from the public revenue, ठीक है, एक तो वो पोस्ट। एक दूसरी कोई भी ऐसी बॉडी जो कॉर्पोरेट हो, इनकॉर्पोरेट हो या पार्शली कॉर्पोरेट हो या पार्शली ओवन्ड हो by central government, state government, और उस पोस्ट पर सैलरी या रेमुनरेशन दिया जा रहा है तो वो भी हाँ एक्सेप्ट कोई कंपनसेटरी जो रेमुनरेशन है on the nature of compensatory ना दिया गया हो, कंपनसेशन के अलावा ना सैलरी वैलरी नहीं दे सकते, तो वो भी पोस्ट पे वो अपॉइंट नहीं हो सकता। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है आपको, एक दो बार देखोगे समझ में आएगा, ठीक है। हिंदी वाली देख लीजिएगा। अब देखिए ये ये इसमें चेंज किए गए थे, ठीक है। वापस आपको एक बार फटाफट रिवीजन करा लेता हूँ मैं, ताकि याद रहे सबको चीज़ें आपको। देखिए fifty two fifty second constitution amendment nineteen eighty five में लाया गया था। इसमें क्या चार आर्टिकल जोड़े गए थे, एक टेंथ शेड्यूल जोड़ा गया था, उसको क्या बोलते हैं, Anti Defection Law होता है। उसमें क्या कहते हैं, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में दो हज़ार तीन में कुछ अमेंडमेंट्स किए गए थे, वो हम आगे पढ़ लेंगे, ठीक है। डिस्क्वालीफाई क्या सकता है, मेंबर ऑफ पॉलिटिकल पार्टी है जो अपनी मेंबरशिप दे चुका हो, या फिर वीप से बदले जाके कोई वोटिंग करते हैं। इंडिपेंडेंट मेंबर क्या होता है, जो अगर इंडिपेंडेंट मेंबर अगर कोई किसी पार्टी को ज्वाइन कर ले तो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। नॉमिनेटेड मेंबर क्या होता है कि छः महीने के बाद अगर कोई पार्टी को ज्वाइन कर ले तो वो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। एक्सेप्शन क्या दे रखे हैं, कोई भी party two third member of party किसी और पार्टी में मर्ज जाए तो Anti Defection Law लागू नहीं होगा। और तीसरा दूसरा क्या है कि प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर है जो जो अपने लीडर अपने जो चेयर करता है हाउस को, वो पार्टी चेंज करे तो उस पर लागू नहीं होगा। टेंथ शेड्यूल में क्या किया था, वन थर्ड वाला वापस पढ़ लेंगे, ठीक है। डिसाइडिंग अथॉरिटी कौन है, प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर ऑफ द पीठासीन अधिकारी है जो ऑफ द हाउस, वो प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर है। उसका जो वर्डिक्ट पहले तो फाइनल हुआ करता था, लेकिन कोई तो होलो आनो में केस नाइनटीन नाइन्टी थ्री में क्या गया था कि सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया कि वो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ऐसा नहीं है, इस जुडिशियल रिव्यू होगा कि किस बेस पे, मालाफाइड और प्रिजर्वेटिव प्रिवर्सिटी मतलब विकृति के बेस पर। रूल मेकिंग पावर किसकी है, वापस अगेन प्रेसिडेंट पावर की है, प्रेसिडेंट ऑफिसर की है जो रूल मेकिंग पावर है। उसको क्या करना पड़ेगा कि अपनी जो ऑल रूल्स है जो हाउस के सामने रखने पड़ेंगे तीस दिन के लिए, वो हाउस को मॉडिफाई कर सकता है, डिसअप्रूव भी कर सकता है। सो मोटो काम नहीं, सो मोटो कोई भी कंप्लेन नहीं कर सकता, सो मोटो प्रोसीडिंग नहीं कर सकता प्रेसिडेंट ऑफिसर, उसको कंप्लेन मिलेगी तभी वो काम करेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे कि जो जिस मेंबर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है उसको एक चांस दिया जाना ज़रूरी है एक्सप्लेनेशन के लिए। तीसरा है कि किसी मैटर को वो कमेटी ऑफ प्रिविलेज पर भी इंक्वायरी के लिए भेज सकता है, ठीक है। अब नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार तीन में क्या हुआ था, क्या हुआ था कि टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर के कंट्रोल कर लिया था, पंद्रह परसेंट ज़्यादा सेंटर में नहीं हो सकते, स्टेट में भी नहीं हो सकते पंद्रह परसेंट ज़्यादा, लेकिन बारह बारह लोगों से मेंबर से कम भी नहीं हो सकते, मतलब मिनिमम बारह होने चाहिए और मैक्सिमम पंद्रह परसेंट होने चाहिए, जो कम से कम नंबर होगा वो होना ज़रूरी है, ठीक है। दूसरा क्या, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी डिस्क्वालीफाई हो सकता है, कोई मेंबर डिस्क्वालीफाई होता है तो वो मिनिस्टर बनने से भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। और अब क्या एक और क्या जोड़ा था कि वन थर्ड मेंबर अगर स्प्लिट होते हैं तो वो वाला प्रोविज़न दो हज़ार तीन में हटा दिया गया था। कोई भी हाउस है तो वो कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर Anti Defection Law के अंतर्गत डिस्क्वालीफाई होता है तो वो रेमुनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट पर भी नहीं रह सकता, मतलब लाभदायक राजनीतिक पद पर भी उसको नहीं लगाया जा सकता। अब लाभ लाभदायक पद की, राजनीतिक पद की परिभाषा क्या है? परिभाषा ये है कि वो कोई भी ऑफिस हो जो सेंट्रल अंडर या गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंडर हो, जहाँ पे उसको रेमुनरेशन रेमुनरेशन और सैलरी मिल रही हो पब्लिक रेवेन्यू से। दूसरा क्या ऑफिस है कि कोई भी ऐसा ऑफिस जो इनकॉर्पोरेटेड हो या नहीं हो, या फिर पार्शली इनकॉर्पोरेटेड हो, wholly partially owned by central government हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, उसको सैलरी और रेमुनरेशन उस ऑफिस से मिल रहा हो, लेकिन उस सैलरी और रेमुनरेशन में compensatory remuneration paid in the compensatory nature, compensation के नेचर पर कोई रेमुनरेशन मिल रहा है वो वो इंक्लूड नहीं होगा, तो भी उसको वहाँ पे पोस्ट पे अपॉइंट नहीं किया जा सकता। चलिए ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपको पता था, तो उसका आंसर है ए। क्या होता है कि अगर वो पार्टी बदलता है मर्जर के थ्रू, कोई पार्टी अपनी पार्टी की दूसरी पार्टी मर्ज होती है, तो उस समय उसका उस पर Anti Defection Law लागू नहीं होगा। ध्यान रखिएगा, ये आंसर है उसका। क्यों नहीं होगा? लेकिन इसमें ये देखिए point, merger take place when two third of member of the party, legislative party होगा यहाँ पे, has been agree to such merger, समझे? टू थर्ड पार्टी अगर मर्ज हो रही है तो ही ये लागू होगा, ठीक है। तो ये अपना था Anti Defection Law. अब आपको एक काम करना है, आपको तैयार करना है कि इसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है। जो मेंस लिख रहे हैं वो लोग तैयार करें इसके Anti Defection Law के क्या क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, क्या क्या कैसे क्रिटिसाइज़ किया जा सकता है, उसका आंसर लिख के मुझे भेजिए। टेलीग्राम ग्रुप पर भेज सकते हैं, अगर टेलीग्राम ग्रुप पर नहीं भेज पा रहे तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको आपके आंसर चेक करूँगा। इससे क्या होगा कि आपके मेंस की प्रैक्टिस भी साथ साथ होती रहेगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम और से और वीडियो बनाएं। हम लोग चाह रहे हैं कि आप जल्दी से जल्दी एक हज़ार सब्सक्राइबर जो हमारे बना दीजिए ताकि हम लोग और भी फैकल्टीज ला सकें और आपको अच्छे से अच्छे पढ़ा सकें। हमें मोटिवेशन मिलता है आपके सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन से, जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे उतने ही हमें पढ़ाने में भी मज़ा आएगा। आपका अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, पीस।